हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल DK PathShala में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाला है ntpc exam के बारे में और साथ ही दोस्तों आपका group-D exam के बारे में। क्योंकि दोस्तों पता होगा आज कमेटी की रिपोर्ट आपकी सौंप दी गई है। यानी दोस्तों जो कमेटी आपकी बनाई थी, आपको याद होगा 5 मेंबर्स की आपकी कमेटी बनाई गई थी, जो जो बच्चों की समस्या थी उसको उसका निपटारा करने के लिए, ठीक है। और दोस्तों बच्चों से शिकायत ली गई थी वो दोस्तों आपका 16 फरवरी तक ली गई थी, ये आपको पता होगा। और आज यानी कि 4 मार्च को आपका कमेटी ने अपनी रिपोर्ट सौंप दी है। तो दोस्तों पहले हम बात करते हैं कि बच्चों की क्या क्या डिमांड थी। तो दोस्तों, दोस्तों जो मेन डिमांड थी, एक तो दोस्तों थी आपकी कि जो ntpc cbt-1 का रिजल्ट है वो आपका रिवाइज किया जाए। क्योंकि दोस्तों आपको याद होगा उन्होंने बोला था कि 20 गुना बच्चे आपके मेंस में बैठेंगे cbt 2 में, लेकिन दोस्तों 3.84 लाख बच्चे आपके मेंस के लिए क्वालिफाई हुए थे यूनिक कैंडिडेट। तो उसमें लगभग आपका 3.16 लाख बच्चों का आपका रिजल्ट आना बाकी था। तो एक तो दोस्तों ये आप मेन जो मुद्दा था ये था, और दूसरा दोस्तों तो ये था कि आपका cbt 2 हटा जाए group-D से, ठीक है। एक मुद्दा दोस्तों ये था आपका। और तीसरा दोस्तों मुद्दा एक ये था आपका कि जो आपका railway का कैलेंडर जारी किया जाए, जिससे कि पता चल सके, पता चल सके कौन सा एग्जाम किस महीने में होगा, कब आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। और चौथा दोस्तों आपका जो मांग थी वो थी आपकी, आपको याद होगा जो group-D में आपका मेडिकल हुआ था, मेडिकल होना था, उसमें दोस्तों कुछ आपका चेंज किया गया था, तो उसके रिगार्डिंग था आपका, ठीक है। जो मेन मुद्दे थे दोस्तों ये 3-4 ही आपके मेन मुद्दे थे। तो दोस्तों जो पहला मुद्दा है आपका cbt 1 का रिवाइज रिजल्ट, ये दोस्तों आपका 100% माना जाएगा, जो आपका रिजल्ट रिवाइज होगा। साथ ही आपका दूसरा मुद्दा जो है कि group-D से आपका cbt 2 हटा जाएगा, तो ये भी दोस्तों उम्मीद है कि आपका माना जाएगा, ठीक है। लेकिन कैलेंडर के बारे में कुछ कह नहीं सकते और साथ साथ में मेडिकल के बारे में भी कुछ नहीं कह सकते हैं। तो दोस्तों आज इसकी रिपोर्ट सौंप दी गई है। अब दोस्तों बात करते हैं कि cbt 1 का जो आपका रिवाइज रिजल्ट है वो कब तक आपके आने के चांस हैं। तो दोस्तों पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो रिपोर्ट पढ़ेगी आपकी, जो आपका railway मिनिस्ट्री है, पहले आपका जो रिपोर्ट सौंपी गई है उससे पहले थोड़ा अच्छे से आपका अध्ययन किया जाएगा। इसमें दोस्तों कम से कम मान चलो आपका 5 से 7 दिन का समय आपका लग सकता है। फिर उसके बाद दोस्तों आपको बताया जाएगा कि आपका क्या इसमें चेंज होना है। जैसे आपको याद होगा जब 5 दिसंबर को आपका नोटिस आया था, उसमें बताया गया था, एक तो दोस्तों आपका आया था group-D एग्जाम कब से होगा आपका, और साथ ही एक आपका आया था कि cbt 2 एग्जाम कब होगा, और साथ में cbt 2 का रिजल्ट कब आएगा। तो दोस्तों इसी तरह से ये उम्मीद कर सकते हैं कि आपके आने वाले अगले हफ्ते में, यानी कह सकते हो आप 10 से लेकर 15 मार्च के आसपास में आपको एक नोटिस मिल सकता है आयोग की वेबसाइट पर। उसमें दोस्तों उम्मीद है आपको बता दी जाए कि जो आपका रिजल्ट रिवाइज होगा वो कब तक आपका होने के चांस है, ठीक है। और साथ ही आपको उसमें cbt 2 के एग्जाम डेट ही बता दी जाएगी, और साथ में cbt 1 आपका रिजल्ट कब आएगा ये भी आपको जानकारी दे दी जाएगी, ठीक है। और हो सकता है group-D के बारे में आपको जानकारी मिल जाए कब आपका एग्जाम हो सकता है। तो अब दोस्तों बात करते हैं कि आपका एग्जाम कब तक होने के चांस है और साथ ही आकर जो रिजल्ट है वो कब तक आएगा रिवाइज। पहले दोस्तों हम बात करते हैं रिवाइज रिजल्ट के बारे में।
क्योंकि दोस्तों इसमें लगभग ये मांग चलो आपका तीन दशमलव एक चार लाख बच्चों का आपका रिजल्ट आना रिवाइज, तो दोस्तों इसमें आपका समय लगता है, इतना आसान नहीं है कि आपका दो दिन में आपका रिजल्ट आ जाए, ठीक है। तो दोस्तों ये मांग चलिए अगर आपका railway बोर्ड जो है बहुत जल्दी काम करता है तब भी ये मांग चलिए कि बीस मार्च के आसपास में आपको रिजल्ट आ सकता है, उससे पहले आपका आने का चांस बहुत कम है। यानी चलो मान लेते हैं हम, हम आपका अगर बीस मार्च को आपका रिजल्ट आता है तो दोस्तों रिजल्ट आने के बाद भी कम से कम ये मांग चलिए कि आपको 25 से 30 दिन का समय दिया जाएगा सी बी टू की तैयारी करने के लिए। किन बच्चों को? जो इसमें आपके नए बच्चे शामिल किए जाएंगे। ऐसा नहीं दोस्तों कि 20 मार्च रिजल्ट आए और 25 मार्च से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाए, क्योंकि दोस्तों कुछ चैनल आपके ऐसे में बताया जा रहा है कि 25 मार्च से आपका ntpc का एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा सी बी टू का, लेकिन दोस्तों उनका केवल एक ही मकसद है अपना कोर्स बेचना, इसलिए आपको ऐसा बता रहे हैं लोग, यानी 25 मार्च से आपका एग्जाम नहीं होने वाला है। अगर दोस्तों आयोग आपका बहुत जल्दी भी करता है तो ये मांग चलिए कि पंद्रह से लेकर बीस अप्रैल से पहले तो आपका एग्जाम पॉसिबल नहीं है, पंद्रह बीस अप्रैल से पहले पॉसिबल नहीं जो आपका एग्जाम हो पाए सी बी टू का। और लेकिन दोस्तों ये भी आपका डिपेंड करता है एस एस सी के एग्जाम पर, क्योंकि आपको पता होगा सीजीएल का जो एग्जाम है वो आपका अप्रैल के महीने में होने वाला है और ये एग्जाम दोस्तों टीसीएस आपका कंडक्ट कराएगी और आपका जो ntpc का एग्जाम है ये भी आपका टीसीएस ही लेगी सी बी टू का, ठीक है। तो दोस्तों जो आपका एग्जाम होगा सीजीएल का ये मतलब दस से लेकर पंद्रह दिन के आसपास आपका चलने वाला है। अगर आपका एग्जाम पंद्रह मार्च पंद्रह अप्रैल के आसपास में स्टार्ट होता है तब फिर दोस्तों उस केस में आपका जो एग्जाम है ntpc cbt-2 का वो आपका अप्रैल के महीने में हो पाना पॉसिबल नहीं लग रहा है। अगर चलो मान लेते हैं सीजीएल आपका स्टार्टिंग में स्टार्ट हो जाता है आपका एग्जाम और आपका पंद्रह से लेकर बीस अप्रैल तक आपका एग्जाम खत्म हो जाता है, सीजीएल का कंप्लीट हो जाता है, तो फिर दोस्तों आपका अप्रैल के लास्ट में जो एग्जाम है वो आपका ntpc का हो सकता है। और अगर सीजीएल आपका पंद्रह अप्रैल के आसपास स्टार्ट हुआ, फिर दोस्तों जो आपका ntpc का एग्जाम है अगर सरकार चाहेगी बहुत जल्दी कराना तो भी फिर दोस्तों मई से पहले आपका एग्जाम नहीं करा पाएगी। ये चीज़ आपको समझनी होगी, ठीक है। तो अभी दोस्तों समय है ठीक ठाक आपके पास, तो आप अपनी अच्छे से तैयारी कर सकते हो। अब दोस्तों बात करते हैं group-D के बारे में कि group-D का एग्जाम आपका कब तक हो सकता है। क्योंकि दोस्तों आपको याद हो कुछ दिन पहले आपको बताया था, रेल मंत्री का बयान आया था कि जो कंपनी है टेंडर वो भी आपका फाइनल नहीं हुआ है, ठीक है, वेंडर आपका फाइनल इसका नहीं हुआ है, यानी उसमें दोस्तों कम से कम एक महीने का समय आपका लग सकता है कि कौन सी कंपनी आपका एग्जाम कंडक्ट कराएगी। जहाँ तक बात है दोस्तों टीसीएस तो आपको कराएगी नहीं, क्यों नहीं कराएगी? क्योंकि ये आपकी अगले साल जुलाई अगस्त तक आपका बिजी है दो हज़ार तेईस तक, ठीक है। क्योंकि बहुत सारे एग्जाम, अगर दोस्तों आपको group-D एग्जाम दस पंद्रह में होना होता तो टीसीएस करा सकती थी, लेकिन पता होगा जो आपका एग्जाम हो group-D का कम से कम आपका दो से लेकर तीन महीने तक चलेगा कम से कम। और हो, हो सकता है कि जो आपका एग्जाम है एन एस सी आई टी कराए या कोई और कंपनी आपका एग्जाम कंडक्ट कराए, तो इसमें अभी आपका समय लगेगा। फिर दोस्तों एक महीने बाद देखिए इसमें क्या होता है, आपका रोल नंबर जारी करने होते हैं, शिफ्टों में आपका एग्जाम होगा, तो इसमें दोस्तों आपका समय लग सकता है। यानी कि अगर दोस्तों देखा जाए तो जो group-D का एग्जाम है वो आपका कम से कम ये मान चलो पंद्रह बीस मई से पहले तो पॉसिबल नहीं लग रहा है। और फिर दोस्तों ये भी डिपेंड करता है आपका कोरोना केसों पर भी डिपेंड करता है, क्योंकि अभी हाल ही में आपने रिपोर्ट देखी होगी आईआईटी कानपुर की जहां बताया गया है कि कोरोना की चौथी लहर जो दोस्तों आपकी 22 जून के आसपास में आ सकती है, तो इसका भी इस एग्जाम पर फर्क पड़ सकता है। यानी दोस्तों अभी आपका समय है group-D के एग्जाम की तैयारी में, यानी एग्जाम होने में, क्योंकि दोस्तों जो भी स्टूडेंट group-D की तैयारी कर रहे हो अपनी तैयारी अच्छे से करते रहें, क्योंकि दोस्तों आखिरी मौका समझ लो आपके पास, क्योंकि इसके बाद अगली वैकेंसी कब आएगी और कब इसका एग्जाम होगा उसके बारे में कुछ नहीं कह सकते हैं। क्योंकि जो आपकी अगली वैकेंसी आई group-D की तो वो 2024 के लोकसभा चुनाव से एक दो महीने पहले आएगी और हो सकता है कि वैकेंसी आपकी दो हज़ार अट्ठाईस उनतीस तक जाके फाइनल हो। यानी दोस्तों यही मौका अच्छे से अपनी तैयारी करते रहें, जो ntpc तैयारी कर रहे हैं वो ntpc तैयारी करते रहें और साथ ही जो group-D की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी group-D की तैयारी अच्छे से करते रहें। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।